Prahar Times की news देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं Prahar Times. Palghar के नंदोलिया ऑर्गेनिक chemical factory में बड़ा धमाका हुआ है। इस धमाके के बाद फैक्ट्री में आग लग गई। बताया जा रहा है कि धमाके के बाद आसपास की इमारतों की कांच की खिड़कियां भी टूट गई हैं और धमाका किस वजह से हुआ अभी तक इसका पता नहीं चल सका है। नंदोलिया ऑर्गेनिक chemical factory में आज शाम करीब साढ़े सात बजे के आसपास ये धमाका हुआ है। समाचार एजेंसी एएनआई के मुताबिक धमाके के बाद आग लगने से एक व्यक्ति की मौत हो गई है और चार व्यक्ति गंभीर रूप से घायल बताए जा रहे हैं। नंदोलिया फैक्ट्री Palghar के तारापुर में स्थित है। बताया जा रहा है कि धमाका इतना ज़बरदस्त था कि 10 किलोमीटर दूर boiser, पाथल और सालवाड़ गांव और समुद्री तटों तक इसकी आवाज़ सुनाई दी है। धमाके से कई इमारतों की खिड़कियों की कांच भी टूट गए हैं। धमाके के बाद फैक्ट्री के कर्मचारी संदीप कुशवाहा की मौत हुई है और चार लोग घायल हैं, जिनके नाम है प्रमोद मिश्रा 35 वर्ष, दिलीप गुप्ता 28 वर्ष, मोहम्मद अंसारी 31 वर्ष के रूप में इनकी पहचान हुई है, जबकि एक और अन्य व्यक्ति घायल हुआ है जिन्हें अस्पताल में इलाज के लिए भेजा गया है। नंदोलिया ऑर्गेनिक chemical factory में धमाका किस वजह से हुआ है अभी तक इसका पता नहीं चल सका है, इसकी जांच की जा रही है। तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Prahar Times.